प्रिय भक्त जनो आज ब्रहस्पति वार के दिन आप ब्रहस्पति देव की बड़ी दुर्लब कथा सुनेंगे। इस कथा को सुनने से भक्तों की सभी मनों कामनाएं भगवान ब्रहस्पति देव की क्रिपास से उन हो जाती हैं। तो आईए बड़ी ही श्रथा और प्रसमित चित्यमन से इस कथा को सुनते हैं। भारत वर्ष में एक कतापी और दानी राजा राज्य करता था, वह नित्य गरीबों और ब्राम्बनों की सहायता करता था। क्या बात उसकी राणी को अच्छी नहीं करती थी, वह नहीं गरीबों को दान देती, नहीं भगवान का पूजन करती थी, और राजा को भी दान देने से मना किया करती थी। एक दिन राजा शिकार के लिए वन को गए हुए थे, तो राणी महल में पकीली थी। उसी समय ब्रहसपती देव सादू वेश में राजा के महल में भीक्षा लेने के लिए गए और भीक्षा मांगी, तो राणी ने भीक्षा देने से इंकार कर दिया और कहा, ए सादू आराज, मैं तो दान पोन्य से तल आ गई हूँ, मेरा पती सारा धन लुटाते रहते हैं, म पुत्रो लक्ष्मी तो पापी के गर भी होने चाहिए, यदि तुम्हारे पास अधिक धन है, तो भूगों को भोजन दो, प्यासों के लिए प्याओ बनवाओ, मुसाफिरों के लिए धर्म शालाएं खुलवाओ, जो निर्दन अपनी कुवारे कन्याओं का विवाह नहीं क वह बोली, महराज, आप मुझी कुछ न समझाएं, मैं ऐसा धन नहीं चाहती, जो हर जगह बाठती फिरूं। सादू ने उत्तर दिया, यदि तुम्हारी ऐसी इच्छा है, तो तथास तू, तुम ऐसा करना कि ब्रहस पतिवार को घर लिपकर, तीली मिट्टी से अपना सिर हो गए, और सादू के अनुसार कहीं बातों को पूरा करते हुई, रानी को केवल तीन ब्रहस पतिवार ही भीते थे, कि उसकी समस्त धन संपति नश्ट हो गए, बोजन के लिए राजा का परिवार करसने लगा, तब एक दिन राजा ने रानी से बोला, कि है रानी, तुम यह रहो, मैं दूसरे देश को जाता हूँ, क्योंकि यहाँ पर सभी लोग मुझे जानते हैं, इसलिए मैं कोई छोटा कारिय नहीं कर सकता, ऐसा कहकर राजा पर्देश चला गया, वहाँ वहाँ जंगल से लकड़ी काट कर लाता, और शहर में बेशता था, इस तरह वह अपना जीवन हितीत करने लगा, इधर राजा के पर्देश जाते ही, रानी और दासी दुखी रहने लगी, एक बार जब रानी और दासी को साथ दिन तक बिना भोजन की रहना पड़ा, तो रानी ने अपनी दासी से कहा, ए दासी, पास ही के नगर में मेरे बहन रहती है, वह द्धनवान है, तो उसके पास जा और कुछ लेकर आ, तकि थोड़ा बहुत गुजार बसर हो सके, रानी दासी की बहन के पास गई, उस दिन गुरुवार था, और रानी की बहन उस समय ब्रैस पतिवार व्रत की कता सुन रही थी, दासी ने रानी की बहन को अपनी रानी का सं देश दिया लेकिन रानी की बड़ी बहन ने कोई उत्तर नहीं दिया जब दासी को रानी की बहन से कोई उत्तर नहीं मिला तो वह बहुत दुखी हुई और उसे क्रोध भी आया दासी ने वापिस आकर रानी को सारी बात बता दी सुनकर रानी ने अपने बाग ये को कोसा उध वी बहन के घर आई और कहने लगी ये बहन मैं ब्रहस्पतिवार का वरत कर रही थी तुम्हारी दासी मेरे घर आई थी परंतु जब तक कथा होती हैं तब तक न तो उड़ते हैं और नहीं बोलते हैं इसलिए मैं नहीं बोली बहन तुमसे क्या छिपाओं हमारे घर में खाने तक को अनाज नहीं था ऐसा कहते कहते रानी की आखें भराई उसने दासी समेच पिछले साथ दिनों से भूगे रहने तक की बात अपने बहन को विस्ताथ पूरवक सुना दी रानी के बहन बोली देखो बहन भगवान ब्रजपती सब की मनोकामना को पूर्ण करते हैं देखो शायद तुम्हारे घर में अनाज रखा हो पहली तो रानी को विश्वास नहीं हुआ पर बहन के आगरह करने पर उसने अपनी दासी को अंदर भेजा तुसे सचमुच अनाज से बरा एक घड़ा मिल गया यह देखकर दासी को बड़ी हैरानी हुई दासी रानी से कहने लगी यह रानी जब हमको भोजन नहीं मिलता तो हम व्रत ही तो करते हैं इसलिए क्यों न इंजी व्रत और कथा की विदी पूछ ली जाए ताकि हम भी व्रत कर सके तब रानी ने अपनी बहन से ब्रहस पतिवार व्रत के बारे में पूछा उसकी बहन ने बताया ब्रहस पतिवार क व्रत में चने की दाल और मुनक्का से विश्णु भगवान का केले की जड़ में पूजन करें तका दीपक जनाएं व्रत कथा सुने और पिना भोजन ही करें इसे पती देव ब्रसन होती है और व्रत और पूजन विदी बताकर रानी की बहन अपने घर को लौट गई साथ दिन के पाद जब गुरुवार आया तो रानी और दासी ने व्रत रखा गुड़ साल में जाकर चना और गुड़ लेकर आई फिर उससे केले की जड़ तता विश्णु भगवान का पूजन किया अब पिला भोजन कहां से आये इस बात को लेकर दोनों बहुत दुखी थी क्योंकि उल्होंने व्रत रखा था इसलिए ब्रहस्पती दे उनसे प्रसंड ने थे इसलिए वे एक साधार्म विक्ति का रूप धारन करके दो थालों में सुन्दर पिला भोजन दासी को दे गए भोजन पाकर दासी बहुत प्रसंड हुई और फिर रानी के साथ में कर भोजन ग्रहन किया उसके बाद में सभी गुरुवार को व्रत और खूजन करने लगी ब्रहस्पती भगवान की क्रपा से उनके पास फिर से धन संपत्ती आ गई परन्तु रानी फिर से पहले की तरह आ तुम पहले भी इस प्रकार आलस्य करती थी तुम्हें धन रखने में कष्ट होता था इस कारण सभी धन नश्ट हो गया और अब जब भगवान रैस्पती की क्रिपा से धन मिला है तो तुम्हें फिर से आलस्य होता है रानी को समझाते हुए दासी कहती है कि बड़ी बढ़ेगा स्वर की प्राप्टी होगी और पित्र प्रसन्य होंगी दासी की बात मानकर रानी अपना धन शुपकारियों में खर्च करने लगी जिससे पूरे नगर में उसका यश फैलने लगा उधर एक दिन राजा दुखी होकर जंगल में एक पेड़ के नीचे आसन जमा बैठ गया वह अपनी दशा को याद करके व्याकुल होने लगा ब्रहस्पतिवार का दिन था एक एक उसने देखा कि निर्चन वन में एक साधू प्रकट हुए वह साधू वेश में स्वयम ब्रहस्पति देवता थे लकड़हारे के सामने आकर बोले लकड़हारे इस चिंता मगन क्यों बैठा है लकड़हारे ने दोलों हाठ चोड़कर प्रणाम किया और उत्तर दिया महात्मा जी आप सब कुछ जानते हैं मैं क्या कहूं यह कहकर रोने लगा और साधू को अपनी आत्म कथा सुनाई महात्मा जी ने कहा तुम्हारे इस तरी ने ब्रहस्पत दूर हो जाएंगे और भगवान पहले से भी अधिक संपति देंगे तुम ब्रहस्पति के दिन कथा किया करो दो पैसे के चने मुनक का लाकर उसका प्रसाथ बनाओ और शुद्ध जल से लोटे में शक्तर मिलाकर अम्रित तयार करो कथा के पश्चार अपने सारे परिवार और सुनने वाले प्रेमियों में अम्रित वप्रसाथ को बाठ कर खुद भी गहन करो ऐसा करने से भगवान तुम्हारी सब बनो कामनाएं पूरी करेंगे साधू के ऐसे वचन सुनकर लकड हारा बोला ए प्रभू मुझे लकडी बेचकर इतना पैसा नहीं मिलता जिससे कहानी सुनो मुझको तु कुछ भी मालूम नहीं है साधू ने कहा ए लकड हारे तुम किसी बात की चिंता मत करो ब्रहस पतिवार के दिन तुम रोजाना की तरह लकडिया लेकर शहर को जाओ तुमको रोज से दुगना धन प्राप्त होगा जिससे तुम भली भाती बोजन कर कि असरे है ग्याता वह रहती चाहिए कि प्राप्त प्राह्में, कहुगन बर करका है सुनो प्राट्भ काल में कि ब्राह्मन रहता था बहबबहुत निर्धन था उसके कोई संतान नहीं थी उसके किस्तरी मुझमत के साथ रहती थी बहसनान नहीं करती किसी देवता का पूजन नहीं करती इससे ब्रामन देवता बड़े दुखी थे बेचारे बहुत कुछ कहते थे किन्तु उसका कुछ परिणाम नहीं निकला बागवान की क्रिपा से ब्रामन की इस्तरी के कन्या रूपी रत्ल पैदा हुआ कन्या बड़ी होने पर प्रात हस्नान करके विष्टु बागवान का जाप और ब्रहस्पतिवार का वृत करने लगी अपने पूजन पाठ को समाप्त करके विद्या ले जाती तो अपनी मुठी में जो भरके ले जाती और पाठशाला के मार्ग में डालती जाती तब ये जो सोएंड के हो जाती तो लोटते समय उनको बीन कर घर ले आती दिन वह बालिका सूप में उस सोने के जो को फटब कर साफ कर रही थी ये उसके पिता ने देख लिया और कहा ए बेटी सोने के जो के लिए सोने का सूप होना चाहिए दूसरे दिन ब्रहसपसी वार था इस कन्या ने वरत रखा और ब्रहसपसी देव से प्रातना करके कहा मैंने आपकी पूजा सच्चे मन से की है तो मेरे लिए सोने का सूप दे दो ब्रहस्पति देव ने उसकी प्रातना सुईकार कर ली रोजाना की तरह वह कन्या जोब फैलाती हुई जाने लगी जब लौट कर जोब बीन रही थी तो ब्रहस्पति देव की क्रिपा से सोने का सूप मिला उसे वह घर ले आई और उसमें जोब साफ करने लगी परतु उसकी मा का वही ढंग रहा एक दिन की बात है कि वह कन्या सोने के सूप में जोब साफ कर रही थी उस समय उस शेहर का राजपुत्र वहां से होकर निकला इस कन्या की रोप और कार्य को देख कर मोहित हो गया और अपने घर आकर भोजन और जल त्याप कर उदास होकर लेट गया राजा को इस बात का पता लगा तो अपने प्रधान मंत्री के साथ उसके पास गए और बोले हे बीटा तुम्हें किस बात का कष्ट है किसी ने तुम्हारा अपमान किया है अथवा और कोई कारण हो सो कहो मैं वही कार्य करूँगा जिससे तुम्हें प्रसंता हो अपने पिता की राजकुमार ने बाते सुनी तो वह बोला मुझे आपकी क्रिपासी किसी बात का दुख नहीं है किसी ने मेरा अपमान नहीं किया है परंतु मैं उस लड़की से विवाह करना चाता हूँ जो सोने के सूप में जो साफ कर रही थी यह सुनकर राजा आश्यरे में पढ़ गया और बोला हे बेटा इस तरह की कन्या का पता तुम ही लगाओ मैं उसके साथ तेरा विवाह अवश्य ही करवा दूगा राजकुमार ने उस लड़की के घर का पता बताया तब मंत्री उस लड़की के घर गए और ब्रामन देवता को सभी हाल बताया ब्रामन देवता राजकुमार के साथ अपनी कन्या का विवाह करने के लिए तयार हो गए तका विधी विधान के अनुसार ब्रामन की कन्या का विवाह राजकुमार के साथ हो गया कन्या की घर से जाते ही पहले की बाती उस प्रामन देवता की घर में गरीवी का निवास हो गया अब बोजन के लिए भी अन्य बड़ी मुश्किल से मिलता था एक दिन दुखी होकर प्रामन देवता अपनी पुत्री के पास गए बीटे ने पिता की दुखी होज़ा को देखा और अपनी मा का हाल पूचा तब ब्रामन ने भी सभी हाल कहा कन्या ने बहुत सा गण देकर अपनी पिता को विदा कर दिया इस तरह ब्रामन का कुछ समय सुख पुरवक यतित हुआ कुछ दिन के बाद फिर वही हाल हो गया ब्रामन फिर अपनी कन्या के यहां गया और सारा हाल कहा तो लड़की बोली हे पिता जी आप माता जी को यहां ले आओ मैं उन्हें विधी बता दूगी जिससे उनकी गरीबी दूर हो जाए वह ब्रामन देवता अपनी इस्त्री को साथ लेकर पहुँचे तो अपनी मा को समझाने लगी कि हे मा तुम प्रातर काल प्रथम स्नान आदे करके विष्टो भगवान का पूजन करो तो सब दरिद्रता दूर हो जाएगी परन्तो उसकी मा ने एक भी बात नहीं मानी और प्रातर काल उठकर अपनी पुत्री के बच्चों की जूचन को खा लिया इससे उसकी पुत्री को भी बहुत गुस्ता आया उसमें एक रात को एक कोट्री से सारा समान निकाल दिया और अपनी मा को उसमें बंद कर दिया प्रातर उसमें से उसे निकाला तो स्नान आदी करा के पुजा पाड़ करवाया तो उसकी मा की बुधि ठीक हो गए इसके बाद वह नियम से पुजा पाड़ करती और प्रतिय ब्रहस्पतिवार को वरत रखने लगी इस वरत की प्रभाव से उसकी माता और पिता बहुत ही धनवान और पुत्रवान हो गए और ब्रहसपती देवता की प्रभाव से इस लोग के सुख को भोकर अंत में स्वर्ग को प्रप्त हुए इस तरह कहानी कहकर सादू दीवता वहां से अंतर ध्यान हो गए दीरे दीरे समय वितीत होने पर और फिर वही ब्राजपतिवार का दिन आया लकड़ारा जंगल से लकड़ी काटकर किसी शहर में बेजने गया उसे उस दिन और दिन से अधिक पैसा मिला राजा ने चना गोड़ आदी लाकर गुरुवार का व्रत किया उस दिन से उसके सभी केश दूर हो गए परन्तु जब दुबारा गुरुवार का दिन आया तो ब्राजपतिवार का व्रत करना भूल गया इस कारण ब्राजपति भगवान नाराज हो गए उस दिन उस नगर के राजा ने विशाल यगित्व आयोजन किया था तथा शहर में ये गोशना करा दी कि कोई भी मनुश्य अपने घर में बोजन न बनवाए न आग जलाएं समस्त जनता मेरे यहां बोजन करने आएं इस आग्या को जो न मानेगा उसे फासी की सजा दी जाएगी इस तरह की गोशना संपुन नगर में करवा दी गई राजा की आग्या की अनुसार शहर की सभी लोग बोजन करने गए लेकिन लकड हारा कुछ देर से पहुचा इसलिए राजा उसको अपने साथ गर लेके गए और ले जाकर बोजन करा रहे थे तो राणी की दरिश्टी उस खूंटी पर पड़ी जिस पर उसका हार लड़का ह हुआ था वह वहां पर दिखाई नहीं दिया राणी निश्टे किया कि मेरा हार इस मनुश्य ने चुरा लिया है उसी समय सिपाहियों को बुलाकर उसको कारागार में डलवा दिया जब लकड हारा कारागार में पढ़ गया और बहुत दुखी होकर विचार करने लगा कि ना कट हुए और उसके दशा को देखकर कहने लगे अरे मूर्ग तुने ब्रहसपती देव की कता नहीं करी इस कारण तुझे दुख राप्त हुआ है अब चिंता मत कर ब्रहसपती वार के दिन कारागार के दर्वाजे पर चार पैसे पढ़े मिलेंगे उनसे तू ब्रहसपती द मैंने उस नगर की राजा को स्वपन में कहा ए राजा तुमने जिस आदमी को कारागार में बंद कर दिया है वह निर्दोश है वह राजा है उसे छोड़ देना रानी का हार उसी खोटी पर लटका है अगर तू ऐसा नहीं करेगा तो मैं तेरे राजी को नश्ट कर दूँग इस तरह रातरी के स्वपन को देखकर राजा प्रातर काल उठा और खोटी पर हार देखकर लकड़हारे को गुलाकर शमा मांगी और लकड़हारे को योगी सुन्दर वस्त्र आभूशन देकर विदा कर दिया ब्रहस पती दियो की आग्या की अनुसार लकड़हारा अपनी नगर को चल दिया, राजा जब अपने नगर के निकट पहुँचा तो उसे बड़ा आश्चरी हुआ, नगर में पहले से अधिक बाग, तालाब, कुई, तक बहुत सी धर्मशाला, मंदिर आदी बन गई है, राजा ने पूछा, यह किसका बाग और धर्मशाला है, तब नगर राजा हमको कितनी बुरे हालत में छोड़ गए थे, हमारी ऐसी हालत देखकर वह लोट न जाए, इसलिए तो दर्वाजे पर खड़ी हो जाँ, आग्या के अनुसार दाजी दर्वाजे पर खड़ी हो गई, राजा आई, तो उन्हें अपने साथ लेकर आई, तब राजा ने निश्चे किया कि साथ रोज बात तो सभी रहस्पती देव का कूजन करते हैं, परंतु मैं ब्रति दिन दिन में तीन बार कहानी और रोज व्रत किया करूँगा, अब हर समय राजा की दुपट्टे में चलने की डाल बंदी रहती और दिन में तीन बार कहानी कहते, एक आदमी मुर्दे को लिए जा रहे हैं, उन्हें रोब कर राजा कहने लगा, अरे भाईयों, मेरे ब्रहस्पती देव की कता सुन लो, वे बोले, लो हमारा तो आदमी मर गया है, इसको भी कता की पड़ी है, परंतु कुछ आदमी बोले, अच्छा कहो हम तुमारी कता भी सुन मिला, तो राजा ने उसे देखकर बोला, अरे भाईया, तुम मेरे ब्रहस्पती वार की कता सुन लो, किसान बोला, जब तक मैं तेरी कता सुनूँगा, तब तक चार हरे या जोत लूँगा, जा अपनी कता किसी और को सुनाना, इस तरह राजा आके चलने लगा, राजा के ह सुत्रे से सब हाल पूचा, और बेटे ने सभी हाल कह दिया, तो बुडिया दोडी दोडी उस घुर सवार के पास गई, और उससे बोली, कि मैं तेरी कता सुनूँगी, तो अपनी कता मेरे खेत पर चलकर ही कहना, राजा ने बुडिया के खेत पर जाकर कता कही, जिसके सुन देखने लगा कि सब लोग बोजन कर रहे हैं, राजा ने अपनी महन से कहा, ऐसा कोई मनुष्य है जिसने बोजन नहीं किया हो, मेरे ब्रहसपतिवार की कता सुन ले, बहन बोली, ये बैया, ये देश ऐसा है कि पहले यहां लोग बोजन करते हैं, बाद में अन्य काम करते है अगर कोई पडोस में हो तो देख आओ, वह ऐसा कहकर देखने चली गई, परन्तु उसे कोई ऐसा व्यक्ति नहीं मिला, जिसने वोजन न किया हो, अतव एक कुमार की घर गई, जिसका लड़का बीमार था, उसे मालूम हुआ कि उनके यहां तीन रोज से किसी ने वोजन नह गया, अब तो राजा की प्रशंसा होने लगी, राजा ने अपने बहन से कहा कि यह बहन हम अपने घर को जाएंगे, तुम भी तयार हो जाओ, राजा की बहन ने अपनी सास से कहा, तो सास ने कहा हाँ चली जाँ, परन्तु अपने लड़कों को मत ले जाना, क्योंकि तेरे कोई अउलाद नहीं है, बहन ने अपने भाईया से कहा, ए भाईया, मैं तो चलूँगी, पर कोई बालक नहीं चलेगा, तो राजा बोला, जब कोई बालक नहीं चलेगा, तब तुम ही क्या करोगी, बड़े दुखी मन से राजा अपने नगर को लौट आया, राजा ने अवश्य देंगे, उसी राज को ब्रैसपती देवने राजा से सुपनम में कहा, ए राजा उठो, सभी सोच त्याक दो, तेरी रानी गर्व से है, राजा को यह बात सुनकर बड़ी खुशी हुई, नवे महीने में उसके गर्व से एक सुन्दर पुत्र पैदा हुआ, तब राजा बोला, हे रानी, इस तरी बिना भोजन के रह सकती है, पर बिना कहें नहीं रह सकती, जब मेरी बहन आएगी, तुम उससे कुछ मत कहना, रानी ने सुनकर हा कर दिया, जब राजा की बहन ने यह शुप समाचार सुना, तो वह बहुत खुश हुई, और बढ़ाई ले ब्रहसपती देव ऐसे ही है, जैसी जिसकी मन में कामनाएं है, सभी को पूर्ण करते हैं, जो सद्भावना पूर्वक ब्रहसपती वाल का वरत करता है, एवं कठा पड़ता है, अथ्वा सुनता है, दूसरों को सुनाता है, ब्रहसपती देव उनकी सभी मनो कामनाएं पूर् जैसे राजा और रानी ने ब्रहस्पती देव की कथा का गुर्णगान किया उनकी सभी इच्छाएं ब्रहस्पती देव ने पून की मनुश्य को रिदे से उनका मनन करते हुए जे कारा करना चाहिए तो प्रेम से बोले ब्रहस्पती देव की जै विश्नु भगवान की जय, समस्त देवी देवताओं की जय, अब आप भगवान ब्रहस्पती देव की आर्ती श्रवन कीजिए ओम जै बरिस्पती दिवा चिन चिन बोग लगाओं कदली फल मेवा ओम जै बरिस्पती दिवा तुम पूरण परमातमा तुम अंतर यामी जगत पिता जगदीश्वर तुम सब की स्वामी ओम जय ब्रस्पति देवा चरणा मृत निज निर्मल सब पातक हरता सकल मनो रथ दायक कृपा करो भरता ओम जय ब्रस्पति देवा धन मन धन अरपण कर जो जन शरण पड़े प्रभू प्रकट तब होकर द्वार खड़े ओम जय ब्रस्पति देवा दीन दयाल दयान दी भकतन हितकारी पाप दोश सब हरता भव बंधन हारी ओम जय ब्रस्पति देवा सकल मनो रथ दायक सब संशैतारो विशय विकार मिटाओ संतन सुखकारी ओम जय ब्रस्पति देवा जो कोई आरती तेरी प्रेम सहित गावे जे श्टानंद बंध सो सो मिश्च ही पावे ओम जय ब्रस्पति देवा ओम जय ब्रस्पति देवा प्रेम से बोलें भगवान ब्रस्पति देव की जय बोलें भगवान शी लक्षमिनारेंजी की जय अपको आपकी कन्हा पसंदाहि जय ब्रस्पति देवा जिय बहाँ